जुर्म की दुनिया की बहुत सी कहानी हमने आपको बताई, लेकिन जो कहानी आज, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं उस कहानी को जब हमने स्टार्टिंग में पढ़ा तो हमारे भी रोंगटे खड़े हो गए। कुख्यात अपराधी से सीरियल किलर बने इस हैवान की कहानी इतनी खतरनाक है, इतनी डरावनी है कि अगर कोई भी पढ़े तो सबसे पहले यही सोचेगा कि कोई इंसान इतना निर्दयी कैसे हो सकता है। हालांकि इसकी कहानी के बहुत सारे पहलू हैं, अगर हम उनकी बात करें तो महिलाओं के बीच इसका इतना ज़्यादा खौफ था कि अगर ये किसी गली से निकलें तो वहाँ की महिलाएं इसे देखकर छिप जाया करती थी। अब चाहे वो 10 साल की बच्ची हो, चाहे वो अधेड़ उम्र की महिला, क्योंकि इसने अपनी हवस मिटाने के लिए किसी को नहीं बख्शा। अब दूसरा पहलू ये भी है कि जब ये अपराधी पुलिस की गिरफ्त में आया तो महिलाओं ने कोर्ट के अंदर इसको ऐसी मौत दी कि इसके अपराधों से ज़्यादा चर्चे इसकी मौत के होने लगे। चलिए बताते हैं आपको कौन है अपराधी। जिस अपराधी की हम बात कर रहे हैं उसका नाम है akku yadav। ओरिजिनल नाम है Bharat Kalicharan. 1971 में महाराष्ट्र के एक नागपुर में एक हिस्से में इसका जन्म हुआ था। उस हिस्से को लोग बाग कस्तूरबा नगर झुग्गी के नाम से जानते थे। अब इसका पूरा परिवार वहीं रहता था, इसके दो भाई और थे। अब इसका पूरा परिवार वहां रहते हुए एक ऐसे धंधे में लिप्त था जो सीधे-सीधे क्राइम की दुनिया से ताल्लुक रखता है। उस दौरान दो ग्रुप, दो गैंग हुआ करते थे जो कस्तूरबा नगर पर अपना वर्चस्व कायम करने की कोशिश कर रहे थे। उनमें से एक गैंग में akku yadav काम करता था, बाकी दूसरा गैंग था। अब 1991 आते आते अक्कू का आतंक इतना ज़्यादा बढ़ गया था पूरे कस्तू-, कस्तूरबा नगर झुग्गी में कि लोग इसके नाम से खौफ खाने लगे थे। और 1991 में इसके नाम पहला केस दर्ज हुआ था पुलिस में, और वो पहला केस था गैंग रेप का। इसी मामले ने उसे कुख्यात बना दिया। इसके बाद उसने पलटकर पीछे नहीं देखा और जरायम की दुनिया में आगे बढ़ता चला गया। akku yadav की मौत से पहले तक उसके खिलाफ 2 दर्जन से ज्यादा मामले दर्ज हुए और वो 14 बार गिरफ्तार हुआ। उसके खिलाफ रेप, हत्या, डकैती, जबरन वसूली, घर पर हमला, हमले की धमकी जैसे संगीन मामले दर्ज किए गए थे। 1999 के आखिर में akku yadav को महाराष्ट्र निवारक निरोध कानून के तहत एक साल के लिए हिरासत में लिया गया था। इसी तरह से उसे the Maharashtra prevention of dangerous activities of slum lords, bootlegger, drug offenders and dangerous persons act 1981 के तहत भी नामजद किया गया था। गैंगरेप के मामले में जब वो नामजद हुआ तो उसके बाद से वो धीरे-धीरे कुख्यात होता चला गया। अब जो उस स्लम एरिया में जो इसका गैंग था, जो भी वो धंधे किया करते थे, उसके एवज में अब ये रंगदारी, लोगों के अपहरण, अवैध वसूली, अवैध कब्जा, ये सब वो करने लगा।
अब धीरे धीरे इसका आतंक बढ़ता जा रहा था। अब अगर ये कोई अवैध कब्जा भी करता है और कोई इसके खिलाफ आवाज़ उठाता है या पुलिस में जाकर कंप्लेन करता है तो ये उसके घर में घुसकर उस पर हमला करने से भी पीछे नहीं हटता था। हालांकि ऐसा बहुत ही कम था कि कोई इसके खिलाफ शिकायत करता है, लेकिन अगर कोई करता भी था तो ये उसको या तो जान से मार देता था या उसके परिवार को हानि पहुंचा देता था। अब ये सब चलता रहा। धीरे धीरे कुछ ऐसी भी चीज़ें आई कि वो लोगों को अपहरण करता है, उन्हें प्रताड़ित करता है, फिर उसके बाद उन्हें या तो छोड़ देता है या मार देता है अगर उसके एवज में उन्हें पैसे मिलते हैं तो। इसके बारे में कुछ चीज़ें ऐसी भी थी कि ये पुलिस वालों के साथ काफ़ी उठ बैठ करता था, क्योंकि इसे पता था कि अगर पुलिस वालों पर हाथ रख लिया तो ये अपने एरिया में सबसे ज़्यादा क्राइम करेगा और इसका नाम अच्छे से ऊपर उठेगा। तो ये पुलिस वालों को खूब खिलाता पिलाता था। अब जब कोई सिचुएशन ऐसी आती थी कि हाँ ये पकड़ा जाएगा या इसे जनता मार देगी, तो पुलिस इसे अपने पास रख लेती थी और थोड़ा सा मामला शांत होने के बाद इसको रिहा कर देती थी। तो ये सब चल रहा था। कुछ इसके गुर्गे वो इतने ज़्यादा खतरनाक थे कि या पूरे एरिया में इसके बारे में ऐसी ऐसी कहानियाँ बताते थे कि लोग डरने लगे। Akku Yadav जब जुर्म की दुनिया में नाम कमा रहा था तभी उसके सिर पर हवस का ऐसा जुनून सवार हुआ कि वो अपराधी से एक वैसी दरिंदा बन बैठा। औरत उसकी कमजोरी बन गई। इसी कमजोरी ने उसे सीरियल रेपिस्ट के साथ साथ सीरियल किलर भी बना डाला। उसका शिकार बनने वाली महिलाओं में 10 साल की बच्ची से लेकर एक बुजुर्ग महिला तक शामिल थी। उसके बारे में हैवानियत की बहुत कहानियां प्रचलित हैं जो लोगों को दहशत से भर देती हैं। दरअसल जब भी वो इलाकों से निकलता था, किसी गली से गुजर रहा हो या कहीं ऐसी जगह जहां पर लोग बाग रहते हों, तो कहते हैं कि उसका इतना ज़्यादा खौफ था कि महिलाएं घर के अंदर छिप जाती थी और साथ ही साथ अगर उनकी कोई छोटी बच्ची घर के बाहर खेल रही हो या कोई बुजुर्ग महिला घर के बाहर बैठी हो तो वो उन्हें अंदर, उन्हें भी घर के अंदर बुलाकर उन्हें छिपा लेती थी, क्योंकि इसके बारे में बहुत सी चीज़ें ऐसी प्रचलित थी। अगर एक बार कोई महिला इसके चंगुल में फंस जाए तो ये उससे अपनी हवस मिटाने के बाद उसका बहुत बेरहमी से कत्ल कर देता था। और इसका कत्ल करने का तरीका इतना खतरनाक था कि पहले ये उससे दरिंदगी करता था, उसके बाद कोई तेज़ धार वाला चाहे चाकू हो चाहे कोई भी नुकीली चीज़ हो, अगर वो नुकीली है तो इसके काम की है, ये उस नुकीली चीज़ से उसके महिला के शरीर पर लगातार कई बार कई वार करता जाता और तब तक वार करता जब तक उसके शरीर से सारा खून ना निकल जाए। अब जैसे जैसे शरीर से खून निकलता है ऐसे ऐसे बॉडी ठंडी होती है और उसके प्राण धीरे धीरे निकलते। जैसे वो मौत के आगोश में जाता तो ये उसमें अपनी शांति ढूंढता और ये इतनी बुरी मौत उसको दिया करता था कि जो जिस जगह ये वारदात को अंजाम देता था वहाँ बिखरा हुआ खून और वो मुर्दा शरीर इस बात की गवाही देते थे कि इस शव के साथ कितनी ज़्यादा दरिंदगी हुई है। अब जरा सोचने की बात है कि कोई आदमी अपनी हवस मिटाने के बाद भी इतना जल्लाद है कि वो लोगों को, महिलाओं को इतनी बुरी तरीके से मारता है। मतलब कोई मतलब कि 10 साल की चाहे वो बच्ची हो, चाहे वो अधेड़ उम्र की महिला हो, उनको इतनी बुरी तरीके से मारना, ये मतलब किस तरीके की उस आदमी की मानसिकता रही होगी, या जब वो उन लोगों को मारता होगा तो उसके दिमाग में क्या चीज़ें चलती होंगी, ये सब रोंगटे खड़े कर देने वाला है। और जो इंसान इस चीज़ को कर रहा है वो कितना खतरनाक हो सकता है, कित, किस लेवल का हैवान वो हो सकता है, ये कहीं ना कहीं बहुत से सवाल खड़े करता है। खैर, ये सब अलग चीज़ें हैं, लेकिन इसके किस्सों में बहुत सारी चीज़ें अलग भी जुड़ी हुई हैं। उनमें से एक ये भी है कि इसने एक 16 साल की लड़की थी, उसके सामने उसकी दादी का भी रेप किया था। अब ज़रा खुद सोचिए कि कोई लड़की है जो अपनी आंखों से सब कुछ देख रही है और उसकी दादी के साथ वो शख्स दरिंदगी कर रहा है और उसके बाद धीरे धीरे उसे मार रहा है। जो उसका तरीका था उसी तरीके से वो महिलाओं को मौत के घाट उतारता है। अब ये जो akku yadav है ये इतना निर्दयी हो चुका था, इतना खूंखार हो चुका था, क्योंकि जो कस्तूरबा नगर झुग्गी के लोग हैं अब इसे गब्बर सिंह कहने लगे थे, क्योंकि इस झुग्गी में इन जो ये पूरा स्लम एरिया था इनमें शायद ही कोई घर ऐसा होगा, शायद ही कोई महिला ऐसी होगी जिसके साथ इसने दरिंदगी ना की हो। और जो हम केस बता रहे थे उसमें जो ये 16 साल की बच्ची के सामने उसकी दादी के साथ दरिंदगी करता है और उसका कत्ल कर देता है, तो उस अगर उस वारदात की बात करें जब उसकी छानबीन हुई थी तो ये चीज़ें भी सामने आई थी कि उसके जब कानों की बालियाँ उसने निकाली थी तो कानों को तुरंत मतलब उसने यहाँ से झटका दिया था तुरंत। अब ज़रा सोचे कि कितना दर्द उस महिला को हुआ होगा जब कि जो उसने हाथों में अंगूठियाँ पहन रखी है वो उंगली काट कर अंगूठियाँ उसने निकाली। तो ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा कहीं हद तक डराने वाली थी। एक पीड़िता ने पुलिस को बताया था कि एक दिन सुबह करीब 4 बजे Bharat Kalicharan उर्फ akku yadav उनके घर में घुस आया था। पहले उसने उनके दरवाजे पर दस्तक दी। जब अंदर से पूछा गया कि कौन है तो उसने जवाब दिया कि एक पुलिस वाला। जैसे ही महिला के पति ने दरवाजा खोला, अक्कू ने उस पर धावा बोल दिया। यादव ने अंदर घुसते ही महिला के पति पर चाकू से कई वार किए। फिर अक्कू ने उसे बाथरूम में बंद कर दिया और उसकी पत्नी को बालों से खींचकर अपने साथ एक सुनसान जगह पर ले गया, जहां उसने महिला को बंधक बनाकर उसके साथ बलात्कार किया। इसके कुछ घंटों बाद उसने महिला को रिहा कर दिया। कुछ ऐसे किस्से भी हैं जो गवाही देते हैं कि उससे बड़ा शैतान शायद इस देश में आज तक पैदा नहीं हुआ। उसने एक आदमी को सबके सामने नंगा करके उसे सिगरेट से जलाया था। akku yadav ने एक बार शादी के तुरंत बाद एक महिला को अगवा कर लिया और उसके साथ बलात्कार किया। उस वहशी दरिंदे ने एक महिला के स्तन काटकर उसकी बेटी और पड़ोसियों के सामने उसे तड़पा तड़पा कर मार डाला था, जिसके बाद उसने सरेआम उसके जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर दिए थे।
अब इस akku yadav का एक किस्सा ऐसा है जो बेहद डरावना है और काफ़ी चर्चाओं में भी रहा है। अब जरा आप खुद सोचिए कि एक महिला है जिसने एक बच्चे को जन्म दिया है, और अक्सर ऐसा ही होता है कि किसी महिला जो किसी बच्चे को जन्म देती है उसकी डिलीवरी होती है तो उस डिलीवरी के 2-3 महीनों तक उसका खास ख्याल रखा जाता है ताकि उसका शरीर रिकवरी जल्दी कर सके, उसकी डाइट का ध्यान रखा जाता है, क्योंकि डिलीवरी के बाद औरत का शरीर बहुत कमज़ोर हो जाता है क्योंकि वो एक नवजात को जीवन देती है। अब ये ये akku yadav इतना निर्दयी था, इतना हैवान था कि एक महिला थी जिसने, जिसके डिलीवरी के मात्र 10 दिन ही हुए थे, इसको वो पसंद आ गई और ये उसके ज़बरदस्ती उसको उठाकर ले गया और उसके साथ गैंगरेप जैसी घटना को अंजाम दे दिया। अब ये सोचने की बात है कि इसकी मानसिकता कितनी घटिया रही होगी। और ऐसा नहीं है कि कभी किसी ने इसके खिलाफ आवाज़ उठाने की कोशिश नहीं की। एक इसका पड़ोसी था जिसने इसके खिलाफ आवाज़ भी उठाई, पुलिस में इसकी शिकायत करने जा ही रहा था वो, लेकिन वहाँ जाने से पहले ही इसने उसे रास्ते से अगवा कर लिया और उसे मौत के घाट उतार दिया। ये घटनाएं तो केवल बानगी भर हैं। akku yadav ने तो ऐसी न जाने कितनी वारदातों को अंजाम दिया है। आए दिन अक्कू की कारतूतों का इजाफा हो रहा था, जिसकी वजह से पूरे नागपुर में पुलिस जनता के निशाने पर आने लगी थी। लिहाजा पुलिस ने उसके खिलाफ कार्रवाई करते हुए 2004 में उसे जिला बदर करार दिया। अब नागपुर शहर में उसकी एंट्री बैन हो चुकी थी, लेकिन वो फिर भी छिपकर शहर में ही रह रहा था और उसका काम भी जारी था। अक्सर आपने फिल्मों में देखा होगा कि कोई विलन है जिसका इतना ज़्यादा खौफ है कि उसके बारे में कोई पुलिस को बोलना तो दूर, अगर उसका कोई नाम भी ले दे तो वो डर कर घर में घुस जाए। अब लेकिन फिल्मों में ऐसा दिखाया जाता है कि धीरे-धीरे जब उसका खौफ कुछ ज़्यादा ही बढ़ जाता है तो एक ऐसी आवाज़ बुलंद होती है जो उसके सारे मंसूबों पर पानी फेर देती है। और akku yadav के इस खौफ के बीच भी ऐसा ही हुआ और ये आवाज़ बनी Usha Narayane की। अक्कू की दबंगई को लेकर मर्द भी उससे छुपकर अपने घर में रहते थे, लेकिन जब Usha Narayane ने अपनी आवाज़ बुलंद की और अक्कू को लेकर और उसके गैंग को लेकर लोगों को जागरूक किया, उन्हें बताया कि भाई अब तुम कब तक ऐसे चुप रहोगे, इसके खिलाफ आवाज़ उठाओ, अगर तुम नहीं उठाओगे तो तुम्हारी आने वाली नस्लें ख़राब हो जाएगी। ये तमाम चीज़ें अक्सर देखा जाता है कि ऐसे ही लोग एक दूसरे का उत्साहवर्धन करते हैं। तो Usha Narayane ने ये कोशिश की और उसकी ये कोशिश रंग भी लाई। अब जब एक बार, अ, ये akku yadav अपने गैंग के साथ इनके एरिया में आया तो पूरे मोहल्लों के लोग एक साथ इकट्ठा हुए और उन्होंने गुस्सा जब फूटा तो उन्होंने akku yadav के घर तक को जला डाला। लेकिन ये देखने के बाद akku yadav इतना डर गया कि वो वहां से अपने गैंग को लेकर भाग गया और पुलिस में उसने सरेंडर कर दिया। अब क्योंकि akku yadav काफी शातिर था तो उसने पुलिस को सरेंडर इस वजह से कर दिया क्योंकि उसे पता है कि अगर वो एक बार भीड़ के हाथ लग गया तो उसे वो पता नहीं कितनी बुरी मौत देंगे। अब इसके बाद वो पुलिस में गिरफ्तार हुआ, पुलिस ने उसके खिलाफ कार्रवाई की। तारीख थी 13 अगस्त 2004। ये वो तारीख थी जब इसके पाप का घड़ा फूट चुका था।
Akku Yadav ने पुलिस को सरेंडर भले किया हो, लेकिन पुलिस ने इसके खिलाफ जैसे जैसे कार्रवाई की थी तो पुलिस इसको कोर्ट में पेशी पर ले जाने वाली थी। तेरह तारीख को पुलिस जैसे ही कोर्ट में इसको लेकर पहुंची, वहां जो हुआ वो बिल्कुल पुलिस को भी अचंभित करने वाला था, क्योंकि महिलाएं जानती थी कि इस दिन akku yadav को कोर्ट में पेश किया जाएगा तो और आगे क्या पता क्या तारीख हो, क्योंकि ऐसा ही होता है कि अगर किसी अपराधी को आप कोर्ट में लेकर जाओ तो उसे हैंड टू हैंड सज़ा नहीं मिलती, उसके खिलाफ केस चलता है बहुत, फिर सबूत साक्ष्य इकट्ठे किए जाते हैं, जब अपराध उस पर साबित हो जाता है उसके बाद उसे सज़ा मिल जाती है। तो महिलाओं को पता था ये बहुत लंबा प्रोसीजर है और महिलाओं का गुस्सा इसको लेकर इतना ज़्यादा था कि वो नहीं चाहती थी कि इसके केस की सुनवाई कोर्ट में हो। तो वे बहुत ज़्यादा तादाद में महिलाएं वहाँ कोर्ट में आई और उन्होंने अलग-अलग भेष धारण किया ताकि किसी को उस पर उन पर शक ना हो। अब जैसे ही पुलिस उसको लेकर जज के सामने पहुंचती है तो वहाँ जो महिलाएं थी, किसी ने आटे की बोरी रख रखी थी, किसी ने किसी चीज़ का सामान अपने हाथ में लिया हुआ था, तो उन सामान से वो हथियार निकालते हैं और वो एक के बाद एक akku yadav पर पुलिस कस्टडी के दौरान उन पर हमला बोल देते हैं। अब जैसे ही हमला बोलते हैं, एक महिला को वो पकड़ते हैं पुलिस वाले कि भाई ये इस पर हमला कर रही है, क्योंकि वो एकदम कोर्ट के अंदर सिक्योरिटी भी काफ़ी होती है। तो जैसे ही एक महिला को वो हटाते, दूसरी महिला वहाँ आ जाती और देखते ही देखते पूरा महिलाओं का झुंड akku yadav पर टूट पड़ता है और वो पुलिस वालों को साइड कर देते हैं। akku yadav को वो इतना बुरी तरीके से मारते हैं कि कोई उसके कान काट देता है, कोई उसकी नाक कान काट नाक काट देता है। लेकिन तभी एक ऐसा वाकया भी होता है कि पुलिस चुपचाप खड़े होकर सब कुछ देखने लगती है, क्योंकि महिलाओं के अंदर इतना गुस्सा था कि akku yadav का महिलाओं ने प्राइवेट पार्ट तक उसके शरीर से अलग कर दिया था और ये सब कुछ जज के सामने हो रहा था। जज भी इसको देखकर टेबल के नीचे छुप जाते हैं। अब जब ये सब चल रहा था तो अक्कू के चिल्लाने की आवाज़ पुलिस को आ रही थी, लेकिन थोड़ी देर बाद ही जैसे महिलाएं उस पर हमला करती गई करती गई तो akku yadav के चिल्लाने की आवाज़ धीरे धीरे मंदी होने लगी। और एक समय ऐसा आया जब वहां से महिलाएं हटी तो वहां जो akku yadav का सिर्फ शव पड़ा हुआ था और चारों तरफ खून ही खून, कहीं शरीर के उसके अलग-अलग हिस्से पड़े हुए थे। और ये सब देखने के बाद जितनी वहाँ महिलाएं थी उन्होंने जज के सामने सीधे-सीधे कहा कि हमने आप लोगों के सामने इस वहशी दरिंदे को मौत के घाट उतार दिया है, आप हमें गिरफ्तार कर लीजिए। क्योंकि सभी महिलाओं ने हत्या की जिम्मेदारी ली थी तो पुलिस ने कुछ महिलाओं को मौका वारदात से गिरफ्तार भी कर लिया था। हालांकि कुछ दिन बाद सभी आरोपी महिलाओं को बरी कर दिया गया, लेकिन महाराष्ट्र सीआईडी ने अपनी जांच में कहा था कि akku yadav की लिंचिंग की गई है, जिसे चार पुरुषों ने अंजाम दिया था। मगर वहां मौजूद महिलाओं ने पुलिस की इस बात को सिरे से नकार दिया था।
तो ये थी इस दरिंदे और कलयुगी राक्षस Akku Yadav की कहानी, जिसका अंत ऐसा ही हुआ। महिलाओं ने इसे ऐसी ही मौत दी जैसी ये महिलाओं को दिया करता था। हालांकि 2022 में एक murder in a courtroom की एक वेब सीरीज भी आई थी जो पूरी तरह Bharat Kalicharan की ज़िंदगी पर आधारित थी। तो ये कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप क्राइम की स्टोरियाँ देखना पसंद करते हैं तो हमारे चैनल Crime Patrol को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अब मुझे और मेरे कैमरामैन हर्ष को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।